हेलो फ्रेंड्स, वेलकम है आपके अपने YouTube channel natural home beauty में। तो फ्रेंड्स, आज मैं आप लोग के साथ शेयर करने वाली हूँ पिगमेंटेशन को रिमूव करने के लिए बहुत ही सस्ती और असरदार रेमेडी। जैसे कि ये जो झाइयाँ होती है फ्रेंड्स, अक्सर देखा गया है सभी के चेहरे पर हो ही जा रही है। तो फ्रेंड्स, लगभग ये समझिए कि 100 परसेंट में 80 परसेंट लोगों को पिगमेंटेशन की समस्या हो ही रही है। तो बहुत से लोग कमेंट कर रहे हैं अभी इस टाइम में कि कोई ऐसी रेमेडी शेयर कीजिए जो कि हमें आसानी से मिल जाए। तो फ्रेंड्स, रेमेडी तो आप लोग के साथ कई शेयर कर चुकी हूँ, लेकिन ये बात हो जाती है कि कुछ लोग कमेंट करते हैं कि मुझे नहीं मिल पा रहा है या मुझे आसानी से मिल जाने वाला कोई रेमेडी शेयर कीजिए। तो फ्रेंड्स, आज उसी को देखते हुए मैं आप लोग के साथ बहुत ही आसान सी रेमेडी शेयर करने वाली हूँ और ये हर घरों में आपको मिल जाएगी फ्रेंड्स। तो मैं बात कर रही हूँ देसी घी का। अगर आप इस देसी घी का इस्तेमाल इस तरह करते हो जैसा मैं बताती हूँ फ्रेंड्स, तो आपका जो पिगमेंटेशन है या पिगमेंटेशन ही नहीं, आपके चेहरे पर किसी भी प्रकार के दाग धब्बे हों या ब्लैक स्पॉट या कील मुहासे के दाग धब्बे हैं, वो सारे इस रेमेडी से आपके रिमूव हो जाएंगे। लेकिन फ्रेंड्स, ये मायने रखता है कि आपके दाग धब्बे या झाइयाँ आपकी कितनी डार्क हैं। अगर बहुत ज़्यादा डार्क हैं तो टाइम भी लगेगा उसे रिमूव करने में। अगर आपके झाइयाँ या दाग धब्बे, ब्लैक स्पॉट, किसी भी चीज़ के दाग धब्बे हों कील मुहासे के, तो उसके दाग धब्बे जो है कितने डार्क हैं उसी के हिसाब से ये अपना वर्क करेगा। अगर आपकी लाइट है, जैसे कि पिगमेंटेशन आपको स्टार्ट हुआ है, तो जब स्टार्ट होता है तो एक भूरे कलर का या हल्के रेड कलर का ये एक पैसेज होता है जो कि आपके चेहरे पर दिखने लगता है। अगर इस तरह का है तो आपको जल्दी से वर्क आपको दिखेगा। लेकिन अगर आपकी झाइयाँ एक, दो साल, तीन साल, चार साल हो गई हैं, काफ़ी पुरानी झाइयाँ हो गई हैं, तो उसको टाइम लगेगा ठीक करने में। तो फ्रेंड्स, कैसे यूज करना है, तो आपको लेना है देसी घी। ये है फ्रेंड्स देसी घर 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 का बना हुआ घी और घर के ही बने हुए घी को यूज करना है, मार्केट का नहीं, क्योंकि मार्केट का पता नहीं रहता है कि ये असल में प्योर है कि नहीं है। और घी में अगर आपको गाय का घी मिलता है तो और भी अच्छा है। उसके साथ साथ अगर पुराना घी है, दो तीन साल का पुराना घी, तो और भी बेस्ट है, वो जल्दी से वर्क करेगा। इसे कैसे यूज करना है, जैसे कि आप डे में यूज करोगे तो बहुत ज़्यादा ऑयली ऑयली दिखेगा, इसलिए आप इस रेमेडी को नाइट में यूज कीजिए। आपको थोड़ा सा इस तरह अपनी फिंगर टिप्स में लेना है और अपने चेहरे पर जहाँ भी पिगमेंटेशन है या पूरे चेहरे पर भी आप अप्लाई कर सकते हो।
इससे आपको कोई साइड इफ़ेक्ट नहीं होगा, उल्टा आपको इफ़ेक्ट ही होगा। अगर आपको जैसे आपको कहीं झाइयाँ नहीं है तो भी आप यूज़ कर सकते हो। आपको लेना है और इस तरह मसाज करना है जहाँ पर आपको झाइयाँ हैं। और मसाज कम से कम आपके अगर पास टाइम है तो 10 मिनट करें तो बहुत ही अच्छा है। इससे आपके चेहरे पर ग्लो भी आएगा और साथ में आपके दाग धब्बे भी धीरे धीरे रिमूव हो जाएँगे। इस तरह अगर जब आप मसाज करते रहोगे तो आपकी स्किन में एब्जॉर्ब होगा। केवल लगाने से ही फर्क नहीं पड़ता है फ्रेंड्स, आपकी स्किन पोर्स में के अंदर इसको जाना चाहिए। तो ये जब जाएगा तो ही अपना अच्छा वर्क दिखाएगा। इसलिए आपको अच्छे से ऐसे मसाज करना होगा और मसाज करने के बाद जो है फ्रेंड्स आपको ऐसे ही ओवरनाइट छोड़ देना होगा और आपको सो जाना होगा। फिर सुबह जो है आपको अपने चेहरे को वॉश कर लेना होगा। दिन में आप मत लगाइए, रात में ही इस रेमेडी को यूज़ कीजिए। केवल ओनली वन देसी घी का यूज़ करना है, वो भी गाय के घी का यूज़ करना है। अगर पुराना घी मिलता है तो और बेस्ट है। जैसा कि फ्रेंड्स ये मैं दोबारा बता रही हूँ ताकि आप लोग को कोई भी कंफ्यूजन ना हो। तो इस तरह अगर आप यूज़ करते हो फ्रेंड्स, इतनी सस्ती रेमेडी मेरे ख्याल से और कोई नहीं मिलेगी और 100 परसेंट ये फ्रेंड्स नेचुरल है। इसका कोई भी साइड इफ़ेक्ट नहीं है, उल्टा आपके चेहरे पर इफ़ेक्ट ही रहेगा। आपके चेहरे पर दाग धब्बे, पिगमेंटेशन तो दूर ही होंगे। साथ ही अगर आपका चेहरा बहुत ड्राई रहता है तो भी उसके लिए भी बहुत अच्छा रहेगा। आपका चेहरा बिल्कुल मुलायम रहेगा और इससे आपकी स्किन बिल्कुल सॉफ्ट हो जाएगी, आपके चेहरे पर ग्लो भी रहेगा। और इसे आप नाइट में ही यूज़ कीजिएगा, नाइट में इसका इफ़ेक्ट आपको ज़्यादा मिलेगा। और इसे अगर आप लगाने के बाद जो है सो जाएँगे और सुबह इसे आप नॉर्मल पानी से वॉश कर दीजिएगा, डे में मत यूज़ कीजिएगा, नाइट में ही यूज़ कीजिएगा और बहुत ही इत्मीनान से इसे यूज़ कीजिएगा फ्रेंड्स। जल्दबाजी में बिल्कुल भी मत यूज़ कीजिएगा कि मतलब कि आपने 10 से 15 दिन यूज़ किया और वो आपने देखा कि आपकी झाइयाँ नहीं लाइट हो रही है तो आप छोड़ दीजिए। आप कंटिन्यू इसे यूज़ करते रहिए फ्रेंड्स। आप जैसे ही आपका देखेंगे कि वन मंथ पूरा होगा तो आप देखेंगे कि आपकी झाइयाँ लाइट हुई है। तो फ्रेंड्स इसे आप कंटिन्यू यूज़ कीजिएगा और आप देखेंगे कि आपकी झाइयाँ हंड्रेड परसेंट चली जाएगी इस सस्ती सी रेमेडी के साथ। ये देसी घी बहुत इफ़ेक्टिव है फ्रेंड्स। इसमें जो है एंटीऑक्सीडेंट भरपूर मात्रा में पाया जाता है, जो कि आपकी स्किन के पोर्स में जाकर बहुत ही अच्छे से डीपली आपके चेहरे के दाग धब्बों को क्लीन करेगा। तो फ्रेंड्स ये हंड्रेड परसेंट नेचुरल है, कोई भी साइड इफ़ेक्ट नहीं होगा। आपकी कैसी भी स्किन हो आप यूज़ कर सकते हो। तो फ्रेंड्स एक छोटी सी रिक्वेस्ट है कि अगर आप मेरे चैनल पर फ़र्स्ट बार आए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। और अगर आपको ये वीडियो पसंद आती है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक भी कीजिएगा। अगर इससे संबंधित आपको कोई क्वेश्चन है तो भी बताइएगा। तो फ्रेंड्स मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में एक नई ब्यूटी टिप्स के साथ। तब तक के लिए बाय, टेक केयर।